नमस्कार, आप देख रहे हैं A1 Uttar Pradesh. मैं हूं आपके साथ हर्षदा जोशी। आइए नजर डाल लेते हैं इस वक्त की हेडलाइंस पर। उत्तराखंड के उपचुनाव में योगी स्टार प्रचारक सीएम पुष्कर सिंह धामी के लिए चंपावत सीट पर करेंगे प्रचार, तो कांग्रेस प्रत्याशी के लिए राहुल मांगेंगे वोट। हरदोई में रफ्तार का कहर, डंपर और ऑटो की आमने सामने भिड़ंत। हादसे में एक बच्चे सहित 3 की मौत, 5 घायल। कटरा बिल्हौर हाईवे पर हुआ यह हादसा। हमीरपुर में शादी समारोह में आई मासूम से दुष्कर्म, शराबी ने अपहरण कर दिया वारदात को अंजाम। पुलिस ने आरोपी को किया गिरफ्तार। कौशाम्बी में बदमाश बेखौफ, जमीनी विवाद में युवक को मारी गोली। फायरिंग की घटना से इलाके में दहशत। मंझनपुर थाना क्षेत्र के समदा की घटना। यूपी में तूफान असानी का असर, लखनऊ में हुई बारिश, वाराणसी प्रयागराज में छाए बादल। पूर्वी यूपी में भी दिखेगा प्रभाव, तो गर्मी से मिलेगा आमजन को राहत। अब खबरें विस्तार से। उत्तराखंड के चंपावत विधानसभा पर उपचुनाव होने हैं। वहां प्रचार के लिए भाजपा ने 40 स्टार प्रचारकों की सूची भी जारी की है। सीएम पुष्कर सिंह धामी चंपावत विधानसभा से खुद उम्मीदवार हैं। इस सूची में योगी आदित्यनाथ को भी स्टार प्रचारक बनाया गया है। सीएम योगी आदित्यनाथ उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी के लिए वहां प्रचार करेंगे। आपको बता दें, स्टार प्रचारकों की लिस्ट में योगी आदित्यनाथ का नाम दुष्यंत गौतम, रेखा वर्मा, मदन कौशिक, केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी के बाद 5वें नंबर पर है। आपको बता दें कि हाल ही में योगी आदित्यनाथ अपने घर उत्तराखंड के पंचूर गए थे। उत्तराखंड में योगी की खास लोकप्रियता को देखते हुए उन्हें सीएम के स्टार प्रचारकों में शामिल किया गया है। उधर कांग्रेस ने भी 30 स्टार प्रचारकों की सूची जारी की है। इनमें राहुल गांधी और प्रियंका गांधी का भी नाम शामिल है।
खबर फिरोजाबाद से है, जहां डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य दौरे पर रहे। इस दौरान उन्होंने कई गांव के निरीक्षण भी किए, साथ साथ आंगनवाड़ी और राशन की दुकानों का निरीक्षण किया। अधिकारियों के साथ साथ पार्टी पदाधिकारियों से मुलाकात भी की। सपा के कद्दावर नेता पूर्व मंत्री आजम खान को बड़ी राहत मिली है। आजम खान को इलाहाबाद हाईकोर्ट ने जमानत दे दी है। वहीं आजम खान द्वारा शत्रु संपत्ति को कब्जा करने को गलत ठहराया और 2 लाख के मुचलके पर रिहा करने के आदेश के साथ जमीन को पैरामिलिट्री को सौंपने का आदेश दिया है। वक्फ बोर्ड की जमीन मामले में 5 मई को कोर्ट ने फैसला सुरक्षित कर लिया था। न्यायमूर्ति राहुल चतुर्वेदी ने खुली अदालत में फैसला सुनाया। हालांकि आजम जेल से बाहर नहीं आ सके। कोर्ट ने 5 मई को आजम खान की ओर से एडवोकेट इमरान उल्लाह और सरकार की ओर से ऊपर महाधिवक्ता MC Chaturvedi को 3 घंटे तक सुनने के बाद जमानत पर निर्णय सुरक्षित लिया था। गौरतलब है कि आजम खान के खिलाफ 2019 में अब तक 90 मामले दर्ज हुए, जिनमें से 88 मामले में जमानत मिल चुकी है। इनमें से एक मुकदमा पिछले सप्ताह ही दर्ज हुआ है। आजम के वकील सफदर काजमी के अनुसार पिछले हफ्ते एक और मामला दर्ज होने के कारण वे फिलहाल जेल से बाहर नहीं आ सकेंगे।
दिया है और ये कहा है कि डीएम साहब जो है वो जो कस्टोडियन की ज़मीन है उसको चिन्हित कर लें।
कितने मामले थे जो इनके ऊपर और कितनों में जमानत हो चुकी है अब तक टोटल?
तो आजम
अब एक मुकदमा बाकी है जो अभी जो है ये सुनवाई के दौरान जो एक मुकदमा नया दाखिल हुआ है उसी की सुनवाई बाकी
तो जेल के बाहर ये बाहर जाएंगे, बाहर जेल के?
नहीं, जब तक उसमें बेल नहीं हो जाएगी तब तक कैसे बाहर आ जाएगी।
तो सुप्रीम कोर्ट में भी मुकदमा है।
सुप्रीम कोर्ट में तो इसका मुकदमा था, एक एप्लीकेशन पड़ी।
अच्छा, क्या अपील की थी आप लोगों ने जिस पे आज कोर्ट ने फैसला सुनाया है, जो जमानत दी है? क्या कहना था आप लोगों का, तर्क क्या था?
हम लोगों का कहना था कि हम लोग निर्दोष हैं और हमको गलत फंसाया गया है।
कितने टोटल मामले थे जिसमें जमानत अभी तक मिल चुकी है कुल?
89 मुकदमे में जमानत मिल गई, एक मुकदमा और हो गया, इसलिए
तो अभी जेल से बाहर आने का रास्ता मतलब साफ नहीं हुआ।
अभी नहीं साफ हुआ।
तो आगे क्या तैयारियां हैं?
तो अगला जो
अब आगे तैयारी हमारा पैनल बैठेगा, वो तय करेगा।
जिस तरह से कल सुप्रीम कोर्ट में भी मामले की सुनवाई की जा रही है, तो क्या अब जो एक
अब सुप्रीम कोर्ट को ये बता दिया जाएगा कि आज यहाँ जमानत हो गई है तो वो तो चैप्टर क्लोज हो जाएगा। लेकिन अब वहाँ के वकील जो है, जो नया मुकदमा हुआ है, अब उस पर क्या बोलते हैं ये तो वही जाने।
अच्छा, कोई शर्त भी रखी गई है
कोई भी बिना शर्त
जो जमीन का जो मामला था उसको वापस?
क्या कोर्ट ने क्या कहा?
जमानत दी है और ये जरूर कहा है कि डीएम जो है वो कस्टोडियन की जमीन को चिन्हित कर दें बस।
सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ओम प्रकाश राजभर पर हुए हमले को लेकर कार्यकर्ताओं में रोष है, जो प्रदर्शन कर विरोध जता रहे हैं। बस्ती जिले में दर्जनों की संख्या में सुबह सपा कार्यकर्ता जिलाधिकारी कार्यालय पहुंचे, जो राज्यपाल के नाम ज्ञापन सौंपा, जिसमें सुबह सपा और सपा कार्यकर्ताओं ने मामले में जांच कर दोषियों के खिलाफ कार्रवाई की मांग की। साथ ही राष्ट्रीय अध्यक्ष ओम प्रकाश राजभर को Z+ सुरक्षा दिए जाने की मांग भी की। राष्ट्रीय सचिव विनोद राजभर ने कहा कि अगर विधायक अपने क्षेत्र में सुरक्षित नहीं है तो आम आदमी अपने आप को कैसे सुरक्षित महसूस कर सकता है। प्रदेश में इस तरह की घटना सरकार की बेहतर कानून व्यवस्था की पोल खोलती दिख रही है।
नेता को शंका हुआ कि मेरे ऊपर हमला होने वाला है। मैं बधाई देना चाहता हूं कि अपने कार्यकर्ताओं को सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के कि नेताजी को घेरा बना करके सुरक्षा में, और जो उनके साथ सिक्योरिटी गार्ड थे, सुरक्षा कर्मी थे, उनको बचाते हुए गांव से लोगों ने बाहर निकाला है। ये कानून व्यवस्था के नाम पर इस सरकार में बिल्कुल कुछ नहीं रह गया है। जब जहां विधायक नहीं सुरक्षित है, हमारा नेता नहीं सुरक्षित है, बताइए आम जनता का क्या होगा, आम जनता कैसे सुरक्षित अपने आप को महसूस करेगी। ये मांग करते हैं कि हमारे महबूब नेता राष्ट्रीय अध्यक्ष पूर्व कैबिनेट मंत्री माननीय ओम प्रकाश राजभर जी को Z+ की सुरक्षा तत्काल उपलब्ध कराया जाए, ये हम लोग मांग करते हैं। और इसको लेकर के आज पूरे प्रदेश के हर जनपद में ज्ञापन दिया जा रहा है और इस पर त्वरित कार्रवाई अगर नहीं होता है तो हम लोग आमरण अनशन करने के लिए बाध्य होंगे और सड़क से लेकर के रेलवे तक हम रोकने का काम करेंगे। ये हमारे कार्यकर्ताओं ने सब फैसला ले लिया है।
हरदोई में रफ्तार का कहर, डंपर और ऑटो की आमने सामने से टक्कर। आपको बता दें कि डंपर और ऑटो की आमने सामने से भिड़ंत, हादसे में एक बच्चे सहित 3 लोगों की मौत, 5 घायलों को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती करवाया गया। हरपालपुर थाना क्षेत्र में कटरा बिल्हौर हाईवे पर हुआ ये हादसा। घायलों को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया है। हरलालपुर थाना क्षेत्र में कटरा बिल्हौर हाईवे पर हुआ है यह हादसा। हरदोई में रफ्तार का कहर, डंपर और ऑटो की आमने सामने से भिड़ंत। हादसे में एक बच्चे सहित 3 की मौत, 5 घायल।
लखीमपुर खीरी में अपराधियों के प्रति सख्त रहने वाली खाकी का फिर इंसानी चेहरा सामने आया है। पलिया कोतवाली इलाके के मजगर्री पुलिस चौकी में तैनात चौकी इंचार्ज हनुमंत लाल तिवारी ने एक जरूरतमंद परिवार के बच्चों का न सिर्फ एक निजी स्कूल में दाखिला करवाया, बल्कि बच्चों के लिए कॉपी, किताबें, स्कूल बैग, कपड़े, खाने का भी इंतजाम किया है। ये सिलसिला लगातार एक साल से चल रहा है। दरअसल कोरोना काल में चौकी क्षेत्र के गांव बेला टॉपर के रहने वाले विश्राम की आकस्मिक मौत हो गई। विश्राम अपने पीछे परिवार में 3 छोटे बच्चे, बूढ़ी मां, पत्नी छोड़ गया था। विश्राम की मौत के बाद घर में कोई कमाने वाला नहीं था। पुलिस इस बेसहारा परिवार के लिए देवदूत बनकर आई। चौकी इंचार्ज ने परिवार के पालन पोषण की जिम्मेदारी अपने सिर ली। खबर यूपी के कौशाम्बी से है, जहां मंझनपुर के समदा में जमीन विवाद में दबंगों ने युवक को गोली मार दी। गोली लगने से युवक घायल हो गया, जिसे जिला अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। वहीं सूचना पर पहुंची पुलिस ने मामले की छानबीन की और सीओ योगेंद्र कृष्ण नारायण के निर्देश पर दबंगों को थाना लाकर पूछताछ शुरू की।
एक व्यक्ति को गोली लगी है, क्या है मामला?
ये थाना मंझनपुर अंतर्गत समदा क्षेत्र के पास अमानतुल्ला नामक व्यक्ति को बीती रात में लगभग 3 बजे के लगभग कुछ लोगों द्वारा गोली मारी गई, जो उसके हाथ में लगी है। प्रकरण में नियमानुसार विधिक कार्रवाई प्रचलित है।
सर, एक गन शॉट का पेशेंट आया है, क्या तबीयत है उसकी?
एक अमानतुल्ला पेशेंट करके आया है, रामपुर बसोरा का रहने वाला है। उसके बाएं हाथ पे जो है गोली लगी हुई है, लोग पुलिस वाले बता रहे हैं। देखने से लग भी रहा है गोली लगी हुई है। पेशेंट होश में है, इलाज चल रहा है और ट्रीटमेंट अंडर ऑब्जर्वेशन है, होश में है पेशेंट।
क्या मामला है पूरा, किसने गोली चलाई?
कुछ दिन से मेरा विवाह चल रहा था मकान का, फिर उसके बाद हमने कहा चलो ठीक है हम नहीं बनवाएंगे, हमने रुकवा दिया। उसके बाद कह रहे थे कि तुम लोगों को जान से मार देंगे, नहीं जहाँ से आओ वहीं चले जाओ। तो हमारे आदमी को मारने लगे आके, ऐसे 4-5 लोग थे, सानू, समद, ऋषभ पासी, समीमुद्दीन के लड़का है।
हम्म हम्म।
फिर हमारे आदमी वहाँ से उड़ के भागने लगे कि हम भाग जाए।
यूपी के हमीरपुर जिले में शादी समारोह में खेल रही 2 वर्षीय मासूम का एक शराबी ने अपहरण कर गांव के खेत में ले जाकर दुष्कर्म की वारदात को अंजाम दिया और गंभीर हालात में वहीं छोड़कर फरार हो गया। परिजनों के ढूंढने के बाद पुलिस ने बच्ची को खेत से दस्तयाब किया और जिला अस्पताल में भर्ती करवाया। वहीं पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर मुकदमा दर्ज किया। फिलहाल पुलिस मामले की पड़ताल में जुटी है।
पुलिस को सूचना प्राप्त हुई है कि धमना गांव में एक 2 वर्षीय बच्ची के साथ दुष्कर्म हुआ है। इस सूचना पर मैं स्वयं और थाना पुलिस, थाना प्रभारी के साथ मौके पर हम लोग पहुंचे। वहां से बच्ची को बरामद करके गांव के एक ट्यूबवेल पर बच्ची पड़ी हुई थी। वहां से महिला हमारी कर्मी, महिला उप निरीक्षक और महिला कांस्टेबल के द्वारा उसको CHC राठ लाया गया, जहां से उसको हमीरपुर के लिए रेफर कर दिया गया है। वहाँ महिला कांस्टेबल के देखरेख में और बाल कल्याण पुलिस अधिकारी के देखरेख में बच्ची अपने परिजनों के साथ गई हुई। आरोपी को हम लोगों ने हिरासत में ले लिया है, उससे पूछताछ की जा रही है। प्राप्त तहरीर के आधार पर अभियोग पंजीकृत करके अग्रेतर कार्रवाई की जा रही है। चूँकि जो पीड़ित पक्ष है वो अनुसूचित जाति जनजाति संवर्ग से है, इसलिए उसमें अनुसूचित जाति जनजाति के।
सूबे की योगी सरकार महिलाओं की सुरक्षा के लिए मिशन शक्ति जैसे तमाम अभियान चला रही है। वहीं लखीमपुर खीरी में पुलिस मुख्यमंत्री के मिशन शक्ति को पलीता लगा रही है। सिंघाई कस्बे की रहने वाली जेबा नाम की युवती ने सिंघाई थाने की पुलिस पर गंभीर आरोप लगाते हुए जिले के एसपी सहित मुख्यमंत्री पोर्टल पर शिकायत की है। दरअसल सिंघाई कस्बे के रहने वाले सौरभ सोनी नाम के एक स्कूल टीचर ने एक घर में घुसकर महिलाओं को न सिर्फ धमकाया बल्कि गंदी गंदी गालियां भी दी थी, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है।
मामला ये है कि जो है ये एक 4 तारीख को करीब 5 बजे ये मेरे घर में घुस आया और बच्चों के साथ में गाली गलौज करने लगा। उसमें मेरी भाभी जो है बीमार है, लड़कियों को अकेला देख के ये मारपीट करने लगा सौरभ सोनी।
कौन? फिर उसके बाद क्या हुआ?
उसके बाद ये कि हम लोग चाहते हैं कि वहाँ रिपोर्ट लिखाने के लिए गए थे सिंघाई थाने में, जो कि हम लोग की कोई सुनवाई नहीं हुई। फिर आगे हम लोगों ने ट्वीट किया, जो कि आईजी के उसमें जो है संज्ञान लेते हुए तब जाके यहाँ मुकदमा दर्ज हुआ।
फिर उसके बाद क्या हुआ?
फिर उसके बाद ये हुआ कि इन लोगों ने उल्टे ही हम लोग के ऊपर मुकदमा, फर्जी मुकदमा करवाया है।
क्या आरोप लगाए हैं?
आरोप ये कि हम लोगों ने इनके घर में जाके जो है मारपीट की और इनके घर में जो CCTV कैमरे जो लगे हुए हैं उनको देखकर देखा जाए और उसमें सबूत आ जाएंगे कि हम लोगों ने इनके साथ मारपीट की या नहीं।
हम पे आरोप ये लगाए हैं कि इन्होंने हम इनके घर में घुस के हमने मारपीट की है।
हम लोग
आरोप में उन्होंने हम लोगों के मेरे पापा, चाचा और भाई को भी लगाया है साथ में, जो कि उस घटना पे मौजूद नहीं थे।
फर्जी।
फर्जी उन्होंने रिपोर्ट लिखाई है, हम लोगों की मुकदमा दर्ज कराया है। हम मामले में यही चाहते हैं कि इन लोगों के जो CCTV कैमरे इनके घर में लगे हैं उसकी जांच की जाए। अगर हम लोग कहीं भी दिख रहे हैं इनको CCTV में तो उसके तहत तक जाया जाए।
खबर लखीमपुर खीरी से है, जहां जयप्रकाश मिश्रा हत्याकांड मामले में पुलिस मुठभेड़ में एक अभियुक्त गिरफ्तार किया गया है। आपको बता दें, मुठभेड़ के दौरान एक अभियुक्त के पैर में गोली लगी और एक भागने में कामयाब हो रहा। पुलिस की गोली मारने से घायल अभियुक्त को अस्पताल में भर्ती किया गया है।
एक व्यक्ति जेपी मिश्रा नाम के व्यक्ति को चाकुओं से गोद करके इनकी हत्या कर दी गई थी। इस घटना के अनावरण का प्रयास किया जा रहा था। उसी क्रम में घटनास्थल के आसपास के सभी सीसीटीवी कैमरे की फुटेज जब देखी गई तो उसमें 3 लोगों को चिन्हित किया गया। उन्हीं की तलाश में दबिशें दी जा रही थी। सूचना प्राप्त हुई कि ये लोग शहदरी के किनारे रेलवे ट्रैक के आसपास इनका मूवमेंट होने की सूचना पुलिस को प्राप्त हुई, जिस पर पुलिस की टीम के द्वारा इनको गिरफ्तारी के लिए जब वहां पर पहुंचे तो इनके द्वारा पुलिस टीम पर फायर खोल दिया गया। पुलिस के द्वारा जवाबी कार्रवाई की गई, जिसमें एक मुख्य अभियुक्त वरुण के पैर में गोली लगी है एवं दूसरा अभियुक्त दीपक मौके से गिरफ्तार किया गया है एवं एक तीसरा अभियुक्त मौके से भागने में कामयाब रहा है, जिसकी तलाश।
खबर बुलंदशहर से है, जहां यूपी पुलिस से बर्खास्त सिपाही की निर्मम हत्या कर दी गई। बर्खास्तगी के बाद जवान कालीचरण खुर्जा में पॉटरी चलाता था, जहां हत्यारों ने कालीचरण के चेहरे पर धारदार हथियार से कई बार वार कर निर्मम हत्या कर दी। आपको बता दें कि 2015 में यूपी के रायबरेली से कालीचरण बर्खास्त किया गया था।
सेवा।
सेवा कौन है आपके जो मृतक है?
पापा।
क्या मामला हुआ है?
वो पैसा का मामला मान लो।
क्या?
सुबह मैं आया लाइब्रेरी थे, भैया का फोन आया छोटे को, तो कहते पापा को मर्डर कर दिया कहाँ ने आया कर देखे तो तुमने देखो ये सिर सब फटे पड़े पापा के।
हम्म। हम्म। किस में तैनात थे ये? किस में नौकरी करते थे?
पुलिस
तो वहां से क्यों आए हुए थे ये? कोई
का पापा का गाना में ऐसे मैटर है वो तो कुछ दिन के लिए वो कर दिए।
बर्खास्त कर दिए थे।
हाँ उनको केस भी हो या मैंने फाइनल है तो उनको तो पापा को खैर।
अच्छा, तो ये कब से बर्खास्त चल रहे थे?
पापा हमारे पापा चल रहे हैं 15 दिन।
हाँ,
किसी से कोई पुरानी रंजिश?
क्या लगता है कोई पुरानी रंजिश है क्या?
पुरानी रंजिश कोई ना, जो भी रंजिश है यही है, और जो भी मैटर है और जहाँ तक मतलब उम्मीद है ये जो है जितने फैक्ट्री में शामिल है इनकी उम्मीद है कांड नहीं करवाया।
क्या मामला हुआ है?
किस चीज़ की फैक्ट्री थी, किस में शामिल थे?
ये टेराकोटा की यहाँ मतलब कुल्हड़ वगैरह बने करे तो पापा यहाँ लगे यहीं रह करे, बाकी तीन ना बनाए।
अच्छा अच्छा अच्छा।
जितनी कोशिश कर रहे मेरे पापा ही कर रहे भाग दौड़ की।
तो पार्टनरशिप थी इनके?
हाँ पार्टनरशिप है।
अच्छा, तो कब से थे यहीं भी सोते थे क्या ये?
है?
यहीं सोते थे रात में?
हाँ पापा यहीं सो रहे, घर तो बहुत कम जाग रहे, बाकी हाँ मेरी फोन में बात है रही 4-5 लाख।
खबर बदायूं से है। बारात में शामिल युवक पर फायरिंग कर युवक के हाथ में गोली लग गई। हालात गंभीर बताई जा रही है। फायरिंग के बाद बदमाश फरार हो गया। घायल को बिसौली सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में भर्ती कराया है।
मैंने बाइक स्टार्ट की थी, स्टार्ट करने के बाद एक जना और था पीछे से, ऊपर से थोड़ा चौतरा टाइप था, उस पर से उतर के एक बंदा आया, मैंने खुद देखा और वो काली शर्ट में था, मतलब मैं जी रोशनी में था, वो अंधेरे में था, इसलिए थोड़ा डिस्टर्ब हो गया देखने में। और ख़ास मैंने इसलिए गौर नहीं की, मुझे ये नहीं पता था कि ये गोली मेरे मामा जी के ही लगेगी।
गोली लगी थी?
हाँ, गोली लगी थी, मुझे आवाज़ आई थी गोली, और उसमें जो लाल बत्ती जली थी वो गोली की थी, आतिशबाजी दुकान की तरफ हो रही थी, रोड को क्रॉस करके पल्ली तरफ हो गया।
तो ये आतिशबाजी थी या फिर तमंचा चला था?
तमंचा छोटा औजार था, ये नहीं पता पिस्टन थी या तमंचा था या कुछ था, था छोटा ही औजार, ये भी नहीं पता क्योंकि वो शायद काली शर्ट पहना था और ख़ास उस पर गौर नहीं दी थी क्योंकि वो, और गोली चलाई थी ये मुझे पता था।
तो किसने मारा ये नहीं पता।
उसने ऊपर से उतर के चौतरे पे से थोड़ा लगभग 3 फीट की ऊंचाई था, 2.5 फीट की।
कहाँ लगी है गोली?
खबर यूपी के जालौन से है, जहां बाल श्रम रोकने के लिए चेकिंग अभियान चलाया जा रहा है। आपको बता दें कि श्रम विभाग और पुलिस की संयुक्त टीम ने कई दुकानों में छापेमारी की, कार्रवाई को अंजाम दिया। बस स्टैंड के पास चाय की दुकानों और होटलों में कई बाल श्रमिक पाए गए। इसके बाद पुलिस ने दुकानदारों को नोटिस जारी किए और बाल श्रम और बंधुआ मजदूरी करने वाले पर सख्त कार्रवाई की चेतावनी भी दी। यूपी में गर्मी के तेवर थोड़े कम हुए हैं। आने वाले दिनों में मौसम ऐसा ही रहने की अनुमान है। प्रयागराज, वाराणसी और कानपुर समेत कई शहरों में हल्के बादल छाए रहने की संभावना है। लखनऊ और मेरठ के साथ साथ आसपास के जिलों में मौसम साफ रहने और धूप निकलने की उम्मीद भी है। अगले कुछ दिनों तक भीषण गर्मी और लू से राहत रहेगी। वहीं पूर्वी यूपी के कुछ हिस्सों में आसानी तूफान का असर भी दिख सकता है। राजधानी लखनऊ, उन्नाव, रायबरेली, बाराबंकी, अमेठी और गाजीपुर जिले में बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग के निदेशक ने बताया कि पूर्वांचल से लेकर अवध के क्षेत्र में बारिश होगी। वहीं लखनऊ के तेलीबाग इलाके में आज सुबह बारिश हुई। मौजूदा समय में समुद्री तूफान आसानी पश्चिम बंगाल पर बना हुआ है। अगर ये तूफान इसी क्षेत्र में बना रहा तो प्री मानसून की संभावना और बढ़ जाएगी। बंगाल से उठने वाले समुद्री तूफान का असर उत्तर प्रदेश के पूर्वी क्षेत्रों पर साफ देखने को मिल रहा है। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। आप देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए A1TV। नमस्कार।